तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ये etodolac 400 टैबलेट के बारे में। तो दोस्तों, इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे इस वीडियो के अंदर कि ये जो etodolac 400 टैबलेट है, ये इस्तेमाल करने की वजह से आपको क्या-क्या फ़ायदा मिल सकता है और इसे क्यों इस्तेमाल करना चाहिए और इसे इस्तेमाल करने की वजह से क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है और कौन-कौन लोग इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में पूरी जानेंगे, ठीक है। तो अंत तक जरूर बने रहिए। तो दोस्तों, ये etodolac जो 400 टैबलेट है, ये एक एनसेड ड्रग है, यानी non steroidal anti inflammatory drug है, जो कि मुख्य रूप से दर्द और सूजन को कम करने के लिए इसे इस्तेमाल करते हैं। खास तौर पर आर्थराइटिस की पेन में इसे इस्तेमाल करते हैं। उसके अलावा भी रूमेटॉइड आर्थराइटिस की पेन में इसे इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों, ये जो आर्थराइटिस है, ये एक बुढ़ापे की बीमारी है। अक्सर आपकी घुटनों की और हाथ की जॉइंट पर बहुत ही ज़्यादा दर्द होता है। रात में अक्सर बहुत ही ज़्यादा दर्द होता है रूमेटॉइड आर्थराइटिस में। तो बुढ़ापे में ये चलने फिरने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत पैदा करते हैं। तो ऐसे परिस्थितियों में ये दर्द से निवारण पाने के लिए ये etodolac 400 टैबलेट यूज़ किया जाता है। और दोस्तों, ये दवा यूज़ करने की वजह से शरीर पर मौजूद जो प्रोस्टाग्लैंडिन है उसे ब्लॉक करने का काम करता है, यानी उसे कम करने का काम करता है। और ये जो प्रोस्टाग्लैंडिन है, ये दर्द और सूजन को पैदा करने वाला एक केमिकल होता है। तो दोस्तों, ये जो etodolac 400 टैबलेट है, ये हमारे शरीर पर किस तरह काम करते हैं, तो चलिए थोड़ा सा जान लेते हैं। तो दोस्तों, ये etodolac टैबलेट यूज़ करने के बाद हमारे शरीर पर जो कॉक्स है, यानी साइक्लोऑक्सीजनेस है, उसे ब्लॉक करने का काम करता है और जिसकी वजह से प्रोस्टाग्लैंडिन जो है वो रिलीज नहीं हो पाते हैं हमारे शरीर पर, जिसकी वजह से दर्द और सूजन कम हो जाता है, ठीक है। बेसिकली इसका काम यही है कि हमारे शरीर पर प्रोस्टाग्लैंडिन जो है उसे रिलीज नहीं होने देते हैं, जिसकी वजह से दर्द और सूजन और बुखार भी कम हो जाता है, ठीक है। तो दोस्तों, इन कंडीशन में ये etodolac 400 टैबलेट बेसिकली इसे इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों, इसे इस्तेमाल करने की वजह से कई सारे प्रॉब्लम भी हो सकता है, यानी साइड इफेक्ट दिखाई दे सकता है, जैसे कि आपको स्टोमक पेन हो सकता है, नोशिया या फिर वॉमिटिंग भी हो सकता है, कभी-कभी आपस की समस्या हो सकता है, यानी इनडाइजेशन की समस्या हो सकता है, या फिर पेट में कभी-कभी जलन भी हो सकता है। और उसके अलावा भी कुछ बातों का भी ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी है जब भी आप पेन किलर यूज़ करते हो। अगर आपको गैस्ट्रिक अल्सर की समस्या है तो फिर आप एनसेड ड्रग यूज़ नहीं कर सकते हो। किडनी की समस्या होने पर भी आप इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। लीवर की समस्या होने पर भी आप इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। अगर आप इस्तेमाल करना है तो आप डॉक्टर से कंसल्ट करके ही आप यूज़ करना चाहिए, ठीक है। तो अन्यथा आप ये इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, ठीक है। और डोजेस के बारे में बात करें तो ये एक टैबलेट के हिसाब से दिन में एक बार या फिर दो बार, लेकिन खाना खाने के बाद ही इसे इस्तेमाल करना चाहिए, ठीक है। तो आई होप कि ये इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होगा। तो मिलते हैं अगले एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ।